हाँ, तो अब प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करते हैं। देखेंगे जो पहला प्रश्न पूछा गया है प्रैक्टिस सेट नंबर एक में, जो पहला प्रश्न पूछा गया है कि football tournament FIFA world cup 2022 का खिताब किसने जीता? ऑप्शन दिया गया है जर्मनी, फ्रांस, उरुग्वे और अर्जेंटीना। इसका सही उत्तर हो जाएगा अर्जेंटीना। अर्जेंटीना ने फाइनल मुकाबले में फ्रांस को हराकर यह खिताब जीता है। तो अब क्वेश्चन ये भी पूछे जा सकते हैं कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 के उप विजेता कौन रहा? तो उप विजेता रहा फ्रांस। आगे यह भी प्रश्न पूछे जाएँगे कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कतर। साथ ही साथ यह बाईसवां संस्करण था, जबकि तेईसवां संस्करण की बात करें तो तेईसवां संस्करण जो है 2026 में होने वाला है, जो कि तीन देश मिलकर आयोजित करेगा। वो तीन देश है अमेरिका, दूसरा है कनाडा, ठीक है, दूसरा है आपको कनाडा और तीसरा है मैक्सिको। यह तीनों देश मिलकर जो है मेजबानी करेगा। इस बार का जो शुभ शुभंकर था उसका नाम है लाइव, जो कि एक अरबी वर्ड है। साथ ही साथ आधिकारिक मैच गेंद का नाम था अल रिहाला। फाइनल मुकाबला लुसेल नामक स्टेडियम में खेला गया था, उस स्टेडियम का नाम है आपको लुसेल। साथ ही साथ इस वर्ल्ड कप में कुछ नाम काफी ही फेमस रहे, जैसे मेसी है जो कि अर्जेंटीना से है, नेमार तो है ही जो ब्राजील से है, और इसके साथ एक और खिलाड़ी जो कि नाम जो है बहुत कमाया वो था आपको मापे। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मापे जो है इसका संबंध है फ्रांस के टीम से। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया भारत में कर्क रेखा किन राज्यों से होकर नहीं गुजरती है? मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, छत्तीसगढ़। जानते हैं हम कि कर्क रेखा भारत के बीचों बीच हॉरिजॉन्टली जो है पास करता है, जो कि आठ राज्यों से होकर गुजरती है। वो आठ राज्य है, जैसे इसका शॉर्ट ट्रिक देख सकते हैं, झा गु राम थाप और यहाँ पे मित्र, ठीक है, या मित्र पे गमछा मार, जो कुछ भी आपको याद रहे। जैसे झा से झारखंड, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब, फिर यहाँ पे मिजोरम और यहाँ पे त्रिपुरा। ये आठ राज्य है जिनसे होकर कर्क रेखा गुजरती है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मणिपुर से यह रेखा नहीं गुजरती है। अगला प्रश्न है, जब हम सुपरमार्केट में बिल अदा करते हैं तो हमें रसीद प्राप्त होती है, यह कंप्यूटर के किस भाग से संभव है? जब हम पेमेंट करते हैं तो उसके बाद में जो हमें रिसिप्ट मिलता है या इनवॉइस मिलता है वो क्या है? वो हमारा क्या है? वो आउटपुट है। तो आ, मतलब क्या है, क्योंकि वो प्रिंटर से प्राप्त होती है ना, तो प्रिंटर क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है। तो इस प्रकार से यह आउटपुट यूनिट होने के कारण ही हमें जो है बिल या रिसिप्ट जो हमें प्राप्त होती है। साथ साथ हम बात करते हैं अगर कैलकुलेशन की, तो कैलकुलेशन वो क्या हो जाएगा, एल यू के थ्रू ही होगा। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, बिल से संबंधित है, जो कि सही उत्तर हो जाएगा option number D, output unit के कारण ही संभव।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया, भारतीय संविधान के गठन का विचार सर्वप्रथम इन्होंने दिया था, इनमें से किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू, एम एन राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसका प्रथम प्रस्ताव दिया था एम एन रॉय ने दिया था, जो कि क्या था, वामपंथी आंदोलन के जो है एक प्रखर नेता थे। इन्होंने उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में इसका गठन का प्रस्ताव दिया था। अगर बात करते हैं हम आधिकारिक रूप से, तो आधिकारिक रूप से 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार संविधान सभा निर्माण की मांग की थी और 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने घोषणा की थी कि, कि स्वतंत्र भारत के संविधान का निर्माण वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनी गई संविधान सभा द्वारा किया जाएगा और इसमें कोई बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा। अगला प्रश्न है, लाला लाजपत राय पर लाठीचार्ज करने वाले सैंडर्स नामक पुलिस ऑफिसर की हत्या किसने की थी? ऑप्शन है भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, राजगुरु और उपयुक्त सभी। इसका उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ दिस, क्योंकि लाला लाजपत राय पर जो लाठीचार्ज हुआ था और उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई थी, इसके लिए गरम दल के नेताओं ने जो है मुख्य रूप से जो है सैंडर्स को ही जो है अपराधी के रूप में तय किया था। तो इसलिए जो है भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद और राजगुरु तीनों ने मिलकर 17 दिसंबर 1928 को सैंडर्स की हत्या कर दी। अगला प्रश्न है, डीएनए की धनात्मक आवेशित क्षारीय प्रोटीन समूह क्या कहलाता है? ऑप्शंस है हिस्टोन्स, न्यूक्लियोन्स, प्रोटीन्स और सिस्ट्रॉन। इसका सही उत्तर हो जाएगा हिस्टोन्स। क्या होता है क्रोमेटिन, क्या होता है? ये जो है डीएनए का फंक्शनल यूनिट है जो कि अभिरंजित धागे के समान होता है। अगर बात करते हैं डीएनए की धनात्मक आवेशित क्षारीय प्रोटीन, तो ये होता है आपको हिस्टोन्स होता है, ठीक है। इसमें हिस्टोन्स में जो है एक और भी यहाँ पे तथ्य देखेंगे आप, हिस्टोन्स में क्षारीय अमीनो अम्लीय जो होता है ये क्या होता है, एक लाइसिन होता है, दूसरा होता है आर्जिनिन होता है। दो प्रकार के जो क्षारीय अमीनो अम्लीय पाए जाते हैं जो कि प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इनका याद रखिएगा। एक होता है लाइसिन होता है और दूसरा होता है आर्जिनिन होता है। भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल वाली पंचायत कौन है, जहां पे कार्बन जो है नगण्य हो गई, का, कार्बन का जो है खपत जो है नगण्य किया गया है, वो कौन है? अमेठी है या चित्तूर है, पल्ली है या इडुकी है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पल्ली, जो कि जम्मू कश्मीर में है। आठवां क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के अनुसूचित जनजातियों अनुसूचित जनजातियों का साक्षरता प्रतिशत क्या था? तो यहाँ ऑप्शन है तिहत्तर, उनसठ, उनहत्तर या उनचास। तो अगर बात करते हैं 2011 जनगणना की, तो वहाँ की जो पुरुषों की जो साक्षरता थी वो थी आपको 69%, ठीक है। पुरुषों की अगर जनजातियों की संरक्षण साक्षरता की बात करें तो 69% थी, जबकि यह महिलाओं का था तो वो था आपको उनचास प्रतिशत। और ओवरऑल देखते हैं तो ये टोटल क्या था, उनसठ परसेंट। का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उनसठ प्रतिशत। अगला प्रश्न है यहाँ पे, सामान्य रूप से प्रयुक्त होने वाले कंप्यूटर कौन सा है? ऑप्शन है एनालॉग, डिजिटल, हाइब्रिड या एटॉमिक कंप्यूटर। सामान्य रूप से जो है डिजिटल कंप्यूटर का प्रयोग होता है। बात करते हैं हाइब्रिड का, तो हाइब्रिड जो है बड़े-बड़े फॉर्म में जो है इसका प्रयोग किया जाता है, जबकि एटॉमिक जो है कंप्यूटर होता है जो कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम होता है वहाँ पे प्रयोग किया जाता है। जैसे डिजिटल कंप्यूटर में जो है आपको कुछ और उदाहरण, जैसे यहाँ पे हम लोग जो पीसी यूज करते हैं, पर्सनल डेस्कटॉप या पर्सनल कंप्यूटर यूज करते हैं, या कैलकुलेटर है या टैबलेट है, ये सारे जो है क्या है एक डिजिटल कंप्यूटर का रूप में हो। अगला प्रश्न है, नौपाषाण युग में किस जगह से एक कब्र में एक मृतक के साथ एक बकरी को भी दफनाया गया था? ऑप्शन है बुर्जहोम, मेहरगढ़, चिरांद और दमदमा। इसका सही उत्तर हो जाएगा मेहरगढ़। मेहरगढ़ कहाँ पे है? ये बलूचिस्तान जब पाकिस्तान में पड़ता है, वहां पे जो है एक ऐसी कब्र मिली है जहां पे कब्र में एक मृतक के साथ साथ एक बकरी को भी दफनाया गया था। ऐसा माना जाता है संभवतः इसलिए किया होगा ताकि जो है परलोक में अगर यह व्यक्ति जाए या आत्मा जाए, मृतक जाए, तो वहां पे इसे खाने के लिए कोई समस्या ना हो, इसके लिए जो है उसको एक बकरी के साथ दफना कर भेजा गया था। अगला प्रश्न है, जीवाणु जीवाणु नीलहरी शैवाल तथा माइक्रोप्लाज्मा किस जगत में वर्गीकृत किया गया? ऑप्शन है फंजाई, एनिमिलिया, मोनेरा और प्रोटिस्टा। अब यहाँ पे प्रश्न ये बनता है, ये जो है फंजाई, एनिमिलिया, मोनेरा और प्रोटिस्टा, इसका वर्गीकरण किसने किया था? वर्गीकरण किसने किया था? उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है आर एच व्हिटेकर द्वारा जो है यह किया गया था। इस प्रकार से उन्होंने पांच वर्गों में जो है पूरे पांच जगत में जंतुओं को जो है ना पांच वर्गों में बांटा था, जो में क्या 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 आता है, इसमें एक आता है मोनेरा आता है, प्रोटिस्टा आता है, फंजाई होता है, प्लांटी होता है और एनिमेलिया होता है। तो सभी बैक्टीरिया जो भी थे, जीवाणु, नील हरित शैवाल या हरित प्लाज्मा, इन सबों को जो है मोनेरा जगत के अंतर्गत रखा गया था। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, पैम्पीरो स्थानीय शीतल हवाएं कहाँ चलती है? ये ऑप्शन है रूस, अलास्का, अर्जेंटीना और सूडान। इसका सही उत्तर हो जाएगा अर्जेंटीना। पैम्पीरो क्या है? एक शीतल हवा है जो कि अर्जेंटीना में चलती है। अगला प्रश्न है, भारत के नवनिर्वाचित पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू बनी है, इनका संबंध किस जनजाति से है? ऑप्शन है मुंडा, उरांव, संथाल और हो। तो ये जो है आपको किस संविधान से रखती है? ये जो है आपको संथाल से रखती है, ऑप्शन नंबर बी। बात करते हैं महामहिम की, तो ये जो है उड़ीसा राज्य से संबंधित है, ठीक है। ये भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है। अगला प्रश्न पूछा गया, किसी कूट भाषा में प्रिंटर को जो है इस भाषा में लिखा गया है तो उसी में विक्ट्री को कैसे लिखा जाएगा? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे प्रिंटर हम लिखते हैं P R I N T E R, तो प्रिंटर को क्या किया गया है, I R P O R E T आई को यहाँ डाला है, आर को सेम रखा है, फिर यहाँ पे ऐसे किया, फिर एन को क्या किया, प्लस वन कर दिया गया, फिर यहाँ टी को लास्ट में डाला, फिर आर को पहले लाया और ई को यहाँ रख दिया गया। तो उसी प्रकार से अगर हम विक्ट्री को लिखेंगे V I C T O R Y, तो टी को यहाँ डालिए, वी को यहाँ डाल दीजिए और आई को यहीं रहने दीजिए। टी में वन ऐड कीजिए तो टी के बाद यू हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे टी को डालेगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा। फिर यहाँ पे वाई को यहाँ डाल देंगे, ओ को लास्ट में डाल देंगे और आर को यहाँ पे, तो C I V U R Y R O, option number इसका सी करेक्ट। अगला प्रश्न है the little book of joy पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है Dalai Lama, Desmond Tutu, Ruskin Bond और ए और बी दोनों। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी। नेक्स्ट प्रश्न है, किस समय बौद्ध धर्म की एक नई धारा महायान का विकास हुआ? ऑप्शन है कुषाण काल, मौर्य काल, कुषा सॉरी गुप्त काल, मौर्य काल, कुषाण काल और उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा कुषाण काल। इसमें क्या थी, कुषाण काल में जो महायान की जो विकास हुआ था इसकी दो प्रमुख विशेषताएं थी। पहला क्या था, मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतों के माध्यम से दर्शाई जाती थी। उदाहरण के तौर पर उनकी निर्वाण प्राप्ति को पीपल के पेड़ की मूर्ति द्वारा दर्शाया गया था। पर अब बुद्ध की प्रतिमाएं बनने लगी। इसमें से अधिकांश प्रतिमाएं मथुरा और तक्षशिला में लगी हुई। माइटोकॉन्ड्रिया की तरह निम्न में से किसमें डीएनए तथा राइबोसोम पाए जाते हैं? आपके पास ऑप्शन है प्लास्टिड है, रसधानियां है, लाइसोसोम है और ग्लोजी उपकाय है। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A plastid. Plastid क्या होता है? ये केवल पादप कोशिकाओं में ही पाए जाते हैं। प्लास्टिड दो प्रकार के होते हैं, एक होता है क्रोमोप्लास्ट जिसे हम रंगीन प्लास्टिड भी बोलते हैं तथा ल्यूकोप्लास्ट जिसे हम श्वेत तथा रंगहीन प्लास्टिड बोलते हैं। क्रोमोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक होता है जिसे हम क्लोरोप्लास्ट करते हैं। इसी के कारण जो जितने भी शैवाल है या हरित लवक है वो रंग बिरंग दिखते हैं, जबकि ल्यूकोप्लास्ट प्राथमिक रूप के अंगक है जिसमें स्टार्च, तेल तथा प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं। प्लास्टिड बाह्य रचना में माइटोकॉन्ड्रिया की तरह होते हैं। यही कारण है कि इसमें प्लास्टिड जो है माइटोकॉन्ड्रिया की तरह ही इसमें डीएनए तथा राइबोसोम पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, प्रस्तावना से संबंधित शब्दों को क्रमशः सजाए। जैसे यहाँ प्रभुत्व संपन्न, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी। भारत की प्रस्तावना की बात करें तो ये कैसे स्टार्ट होता है? हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष। यहाँ देखिए, हम भारत के लोग भारत को एक प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष, तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया है, ठीक है, यहाँ देख लेंगे, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए। कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ कितने लोगों को भारत की प्रस्तावना याद है। ठीक है, जब आप हाई स्कूल में होंगे तो उस समय डेली जो है प्रस्तावना कराया जाता था और जिसे याद नहीं होता था बहुत मार पड़ती।
ठीक, आगे देखते हैं। आगे तो यहाँ पे यहाँ रीजनिंग का प्रश्न है, चार है, दस है, तेईस है, पचास है और एक सौ पाँच है। अब इसमें अगला सीरीज़ क्या होगा? तो चार दूना आठ दो दस, फिर यहाँ पे दस दूना बीस और जोड़ तीन तेईस हो गया, फिर तेईस गुना दो, ठीक है, जोड़ यहाँ पे छः, तेईस दूना छियालीस, यहाँ पे कितना चार हो जाएगा, ठीक है, तेईस दूना छियालीस और जोड़ चार हो गया, पचास हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं तो पचास गुना दो सौ और इसमें पाँच जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ पाँच हो जाएगा। फिर उसके बाद एक सौ पाँच में दो से गुना कीजिए और सिक्स को जोड़िए तो एक सौ पाँच गुना दो हो जाएगा एक दो सौ दस और जोड़ यहाँ पे छः तो दो सौ सोलह इसका आंसर और सी। अगला प्रश्न है, भारत में वर्तमान के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? ऑप्शन है मनोज मुकुंद नरवणे, अशोक कुमार, अनिल चौहान और मनोज पांडे। ये हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा अनिल चौहान। सीडीएस पद की जो है गठन किया गया था एक जनवरी 2020 को किया गया था। भारत के पहले सीडीएस थे वो जनरल बिपिन रावत बिपिन रावत थे, जिनका दुर्घटनाग्रस्त मतलब इनका मृत्यु जो है बहुत ही दुर्भाग्यवश जो है हेलीकॉप्टर क्रैश में हुआ था, तमिलनाडु के तमिलनाडु राज्य में हुआ था। सीडीएस क्या है? एक फोर स्टार जो है जनरल और या अधिकारी होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया है कि लोनार झील निम्न में से किस जिले में अवस्थित है? ऑप्शन है बुल्ढाना, एर्नाकुलम, कोल्लम और रोपड़। इसका सही उत्तर हो जाएगा बुल्ढाना में है। बुल्ढा एक किस प्रकार की झील है? ये जो है खारे पानी की झील है, जिसका निर्माण जो है ज्वालामुखी उद्गार के परिणाम स्वरूप हुआ है। जमाली कमाली का मस्जिद कहाँ है? ऑप्शन है आगरा, दिल्ली, हैदराबाद या इलाहाबाद। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली में था। आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चलिए इसका थोड़ा सॉल्यूशन देख लीजिए। क्या था कि जमाली कमाली मस्जिद और मकबरा, ठीक है, महरौली दिल्ली में पुरातत्व ग्राम परिसर में स्थित है, जिसमें जिसमें एक दूसरे से सटे दो स्मारक शामिल है, एक मस्जिद है और दूसरा जमाली कमाली का मकबरा। उनके नाम के मस्जिद के साथ साथ मकबरे के लिए जमाली कमाली के रूप में एक साथ तय किए गया है, क्योंकि वे एक दूसरे से सटे हुए थे। 1528-29 में मस्जिद और मकबरे का निर्माण किया गया था और 1535 में उनकी मृत्यु के बाद जमाली को मकबरे को जमाली को मकबरे में दफनाया गया। अब अगला प्रश्न है, यदि घड़ी का सुई जो है आठ पचास हो तो जल का प्रतिबिंब क्या बनेगा? तो जल का प्रतिबिंब बढ़ाने के लिए अगर यह दक्षिणावर्त होता है तो उसमें क्या करते हैं, इसमें से जो है सत्रह घंटा नब्बे मिनट में से जो है इसको घटा देते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नौ बज के चालीस मिनट, नंबर एक हो जाएगा। हाँ, अगला प्रश्न यहाँ पूछा गया है कि यदि कोई नौ अंकों की संख्या है, यहाँ जो दिया हुआ है क्या है, बहत्तर से विभाज्य है, तो three x minus two y का मान क्या होगा? तो बहत्तर से विभाज्य, इसका कहने का मतलब बहत्तर का अगर गुणनखंड निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ और नौ होगा, मतलब ये निश्चित रूप से जो है जो संख्या होगी वह आठ से विभाज्य होगी और वह नौ से विभाज्य होगी। तो पहले हम आठ को देखते हैं। तो आठ से विभाज्य होने का नियम क्या है, कोई भी संख्या के लास्ट का थ्री डिजिट, लास्ट का थ्री डिजिट यानी कि यहाँ देखिए लास्ट का थ्री डिजिट अगर आठ से विभाज्य होगा तो वह संख्या भी वह आठ से विभाज्य होगा। तो लास्ट के थ्री डिजिट को हम लिखते हैं, एक मिनट सॉरी, लास्ट के थ्री डिजिट को हम लिखेंगे तो यहाँ देखेंगे आप क्या हो जाएगा, सेवन एट और यहाँ पे वाई हो गया। तो ध्यान देंगे अगर इसको आठ से डिवाइड कीजिए आप, आठ नवा बहत्तर हो गया, तो यहाँ पे अठहत्तर में से बहत्तर गया, ठीक है, अठहत्तर में से अगर बहत्तर गया तो यहाँ पे कितना बच गया, छः, गड़बड़ हो रहा है। अगला प्रश्न पूछा गया है यहाँ पे कि यदि नौ अंकों की संख्या जो यहाँ दिया हुआ है यह क्या है, बहत्तर से विभाज्य है, तो three x minus two y का मान क्या होगा। तो यह संख्या बहत्तर से विभाज्य है तो कहने का मतलब कि यह संख्या आठ और नौ से भी विभाज्य होगा, आठ नौ बहत्तर। तो पहले हम देखते हैं आठ से, आठ का विभाज्यता का नियम क्या कहता है, कोई भी संख्या के लास्ट का थ्री डिजिट, यहाँ देखेंगे लास्ट का यही ना थ्री डिजिट है, अगर यह थ्री डिजिट आठ से विभाज्य होगा तो यह टोटल संख्या भी यह आठ से विभाज्य होगा। तो देखेंगे सात आठ वाई को हम आठ से डिवाइड करते हैं तो आठ नौ बहत्तर, ठीक है, तो यहाँ पे कितना बच गया, छः बच गया, तो यहाँ छः है और यहाँ पे वाई है, तो इसे आठ से कटने के लिए वाई का मान क्या होना चाहिए, चार होना चाहिए ना, तब ना ये चौसठ हो जाएगा, तो आठ अठाई चौसठ, तो ये पूरी पूरी कट जाएगा। तो यहाँ कंफर्म है वाई का मान हमें कितना आ गया, यहाँ पे चार आ गया। अब देखते हैं हम एक्स का मान। अब यहाँ देखेंगे नौ का विभाज्यता का नियम क्या कहता है, तो नौ का विभाज्यता का नियम कहता है इन सभी पदों का योग, जितने भी अंक है ना, इन सभी अंकों का योग अगर नौ का यह गुणज में होगा अर्थात नौ से विभाज्य होगा तो यह संख्या भी जो है नौ से विभाज्य होगा। देखेंगे nine plus six plus five plus x plus three plus six plus seven plus eight plus y. देखेंगे नौ छः पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, बीस और तीन तेईस, तेईस छः उनतीस, उनतीस और सात हो गया छत्तीस, और छत्तीस आठ हो गया चौवालीस, ठीक है, चौवालीस प्लस एक्स प्लस वाई, क्योंकि वाई का मान ऑलरेडी हम निकाला है कितना, चार, तो चौवालीस और यहाँ पे चार जुटेगा तो हो गया अड़तालीस प्लस एक्स। तो हम यहाँ पे क्या होना, ये नौ से भी कटना चाहिए ना, तो यहाँ देखेंगे तो नौ के नौ पच्चीस पैंतालीस, तो यहाँ तो आया ना नौ छक चौवन, यानी कि न्यूनतम कितना होना चाहिए यहाँ पे चौवन होना चाहिए। तो चौवन लाने के लिए क्या करेंगे, अड़तालीस में हम छः जोड़ेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारा चौवन आ जाएगा। तो निश्चित रूप से यहाँ पे एक्स का मान क्या हो रहा है, सिक्स हो रहा है। प्रश्न में पूछा गया है कि three x minus two y का मान क्या होगा, तो हमारे पास x का भी मान पता है, तो थ्री गुने एक्स, एक्स का मान कितना आ गया हमारे पास, जो कि हम निकाले यहाँ पे छः, और y का मान हम ऊपर निकाले थे चार, तो छः त्रिका अठारह और चार दूना आठ, जब सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा दस। इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तर नंबर। अब बढ़ते हैं, यहाँ प्रश्न पूछा गया भारत है, भारत क्या है? ऑप्शन है राज्यों का समूह, ठीक है, राज्यों का समूह, राज्यों का संघ, राज्य या इनमें से कोई नहीं। भारत क्या है? यह है राज्यों का संघ है। संविधान में यह कहा गया, अनुच्छेद वन, अनुच्छेद एक में कहा गया है कि इंडिया यानी भारत राज्यों के समूह के बजाय राज्यों का संघ होगा, ठीक है। या राज्यों का संघ कहने का मतलब यह हुआ कि कोई भी राज्य को यह अधिकार नहीं है कि वह खुद को अपने आप को, को विभक्त कर ले, यानी भारत से वह खुद से अलग नहीं हो सकता है। उनको इसलिए बांटा गया है, उनको राज्यों में इसलिए रखा गया है ताकि प्रशासनिक दृष्टिकोण से वहां पे प्रशासन जो है किया जा सके सुविधा अनुसार से। अब यहाँ बात करते हैं जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट, यहाँ दो कंसेप्ट आता है। तो आप, आप संविधान में देखेंगे कहीं भी सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है चर्चा नहीं है, वहां पे क्या गया है, यूनियन की चर्चा किया गया है। यही कारण है कि तमिलनाडु गवर्नमेंट कभी भी जो भी सेंट्रल सेंट्रल गवर्नमेंट को संबोधित करना पड़ता है तो उसने जो कभी सेंट्रल गवर्नमेंट संबोधित नहीं करता है, जब भी वो करता है वह यूनियन गवर्नमेंट के रूप में उसे संबोधित करता है, जो कि काफी ही जो है चर्चित विषय है यूनियन गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में, ठीक है। तो यह अनुच्छेद एक में कहा गया है कि भारत जो है राज्यों का समूह नहीं है, ये क्या है, राज्यों का संघ है, क्योंकि कोई भी राज्य को अलग होने का अधिकार प्राप्त नहीं है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी बैक्टीरिया के कारण हैजा रोग होता है? ऑप्शन है Taenia solium, Vibrio cholerae, Mycobacterium leprae या ट्राइकोफाइटोन, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Vibrio cholerae. अब यहाँ पे क्या है, अब देखिए यहाँ पे टीनिया सोलेनियम, इसके कारण जो होता है आंत रोग होता है। आंत रोग में एक पाया जाता है सिस्टिकोरियोसिस होता है। सिस्टिकोरियोसिस क्या होता है कि अगर आ, अगर कोई व्यक्ति कांचा कांचा जो है ना अनराइप्ड जो है पोर्क मीट का सेवन करता है तब उसे जो है सिस्टिकोरियोसिस होता है। एक प्रश्न काफी पूछे जा सकते जाते हैं कि सिस्टिक सिस्टिकोरियोसिस जो है किसके कारण होता है, तो ये जो है अनराइप्ड जो है पोर्क होते हैं, तो कच्चे जो है ना सुअर के मीट होते हैं ना, उसके खाने से जो है ये बीमारी होती है, तो ये आंत रोग से संबंधित। अब यहाँ पे माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री के कारण जो होता है कुष्ठ रोग होता है, वही जो है ट्राइकोफाइटोन के कारण एथलीट फुट तथा खाज होता है। अगला प्रश्न पूछा गया, नाटो शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ होगा? ऑप्शन है मैड्रिड, ठीक है, वन मिनट।
तो यहाँ ऑप्शन दिया गया है आपको, मैड्रिड है, कोपेनहेगन है, एम्स्टर्डम है और यहाँ पे विलियनियस है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मैड्रिड में। मैड्रिड में 2022 का शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है, जबकि जो अगला शिखर सम्मेलन होगा वो आपको जो होगा लिथोन लिथुआनिया में होगा, ठीक है। इसका सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक। अगला प्रश्न है यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा और इसको विस्तार में देखते हैं। यहाँ पे नाटो का जो है ना पूर्ण रूप क्या होता है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन होता है। इसकी स्थापना जो है 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। इसका मुख्यालय कहाँ है, ब्रुसेल्स है, जबकि इसके अभी वर्तमान में महासचिव जो है वो है आपको जेम्स स्टोल्टेनबर्ग। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मिल रहे हैं उसे आप लोग नोट करते जाए, क्योंकि एक प्रश्न में काफी सारे जो है पॉइंट्स आपको दिए जा रहे हैं, इसलिए बेहतर होगा कि जो भी पॉइंट आपको मिल रहा है वो आप वीडियो को पॉज करें और जो सॉल्यूशंस को देखें और साथ ही साथ जो उसे नोट डाउन करें। अगला प्रश्न है, गंडक परियोजना किस राज्य की परियोजना है या किस राज्य या किस देश की जो परियोजना बोल सकते हैं? ये जो उत्तर प्रदेश, बिहार, नेपाल और उपरोक्त में से सभी, ये जो है ये संयुक्त परियोजना है, यानी उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। ये परियोजना जो है उत्तर प्रदेश, बिहार और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। इसके अंतर्गत जो है ना बिहार के भैंसालोटन, जो कि वाल्मीकि नगर के नामक स्थान पर गंडक नदी पर भारत नेपाल सीमा के समीप सड़क पुल के साथ साथ आठ सौ सैंतीस दशमलव आठ मीटर लंबा बैराज बनाया गया है। इस बैराज से दो नहरें निकली हुई है। इसके अतिरिक्त इस योजना के अंतर्गत दो विद्युत गृहों का भी निर्मित किया गया है। एक विद्युत गृह जो है बिहार में है और दूसरा कहाँ पे है, नेपाल में है। अगला प्रश्न है, किसके नेतृत्व के समय, किसके नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Murshid Quli Khan. Murshid Quli Khan के नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे उससे जो है अलग हो गया था, ठीक है। सॉल्यूशन यहाँ देख लेंगे आप, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत के पहले तक मंदिर निर्माण किस शैली में हुआ है? ऑप्शन है बेसर शैली, नागर शैली, द्रविड़ शैली या ए और बी दोनों। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नागर शैली। नागर शैली क्या था? ये जो है सातवीं और तेरहवीं शताब्दी तक था, जिसमें क्या था, उत्तर भारत की यह शैली थी जिसमें हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत के पहले तक फैला हुआ था। वहीं बात करते हैं बेसर शैली की, तो बेसर शैली आठवीं से चौदहवीं शताब्दी तक था, जो कि दक्षिण भारत की यह शैली थी, जो कि विंध्य पर्वत से लेकर कृष्णा नदी तक की यह शैली थी। अगला प्रश्न यहाँ पूछा गया है कि मीमकूट, ठीक है, मीमकूट त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मणिपुर या असम। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मिजोरम में। यह जो है मिजोरम के साथ साथ नागालैंड और म्यांमार में भी मनाया जाता है। इस त्योहार का संबंध फसल तथा अपने पूर्वजों की श्रद्धांजलि देने से।
अगला प्रश्न पूछा गया है कि <clears throat> निम्न में से, निम्न प्राणियों में से किसका उत्सर्जी अंग सुमिलित नहीं है? ऑप्शन है केंचुआ नेफ्रिडा है, कॉकरोच है और कॉकरोच का क्या है मालपीजियन है, झींगा का है एंटीनल ग्रंथि है और, और एनालिडा का क्या है ग्रीन ग्रंथि। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह जो है एनालिडा जो ग्रीन ग्रंथि जो है यह सुमिलित नहीं है क्योंकि इसका जो है उत्सर्जन अंग कौन होता है, नेफ्रिडिया होता है, ठीक है, नेफ्रिडिया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया निम्न में से कौन सा देश बॉक्साइट के उत्पादन में विश्व का प्रथम स्थान रखता है? तो बॉक्साइट के उत्पादन में पहला स्थान कौन रखता है? ऑप्शन है चीन है, ऑस्ट्रेलिया है, मैक्सिको और भारत है। तो पहला स्थान कौन रखता है? ऑस्ट्रेलिया रखता है। और बात करें भारत का तो भारत जो इसमें पांचवा स्थान रखता है, जबकि चाइना जो है सेकेंड पोजीशन पे होता है। बॉक्साइट जो है किसका अयस्क है? तो ये बॉक्साइट जो है ये पूछा जा सकता है, तो अल्युमिनियम और गैलेनियम का यह अयस्क है। अगला प्रश्न है, दस प्रतिशत प्रति वर्ष की चक्रवृद्धि ब्याज से किसी निश्चित राशि पर दो वर्ष का ब्याज क्या है? चार सौ इकतालीस है। यह ब्याज वार्षिक संयोजित है तो राशि क्या होगा? यहाँ दिया हुआ आपको क्या है, रेट दिया हुआ है टेन परसेंट पर एनम है, ठीक है, दस परसेंट पर एनम है। उसके बाद आपके बाद टाइम जो दिया हुआ है टू इयर्स है और साथ साथ जो सी आई दिया हुआ है चार सौ इकतालीस। हम जानते हैं सी आई क्या होता है, P into one plus R by hundred to the power T और माइनस वन। यहाँ क्या दिया चार सौ इकतालीस ऑलरेडी यह दिया हुआ है, पी हमको निकालना है। यहाँ जब इसे आप देखेंगे one plus R ten by hundred to the power two minus one हो जाएगा। सोल्व करेंगे तो चार सौ इकतालीस बराबर पी इंटू यहाँ से क्या एक जीरो यहाँ से काटिए तो दस एक ग्यारह, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस बटा हो गया सौ माइनस, आगे बढ़ाइए इसको तो चार सौ इकतालीस बराबर पी इंटू फिर यहाँ पे एक सौ इक्कीस में से सौ गया तो कितना हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस बटा हो गया सौ, तो इक्कीस से इक्कीस मतलब यह कट गया तो पी बराबर कितना हो जाएगा इक्कीस। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इसमें पूछा गया है कि वर्ष 2022 में पद्म विभूषण पद्म पुरस्कार से कितने लोगों को सम्मानित किया गया? यानी पद्म पुरस्कार कहने का मतलब पद्म श्री हो गया, पद्म विभूषण हो गया, पद्म भूषण हो गया, यानी तीनों कैटेगरी से मिलाकर कुल कितने लोगों को इसमें पुरस्कार दिया गया था। इसका ऑप्शन है एक सौ उनचास है, एक सौ अट्ठाईस है और साथ साथ एक है एक सौ पच्चीस है और एक सौ बीस है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ अट्ठाईस लोगों का। एक सौ अट्ठाईस लोगों में किसको किसको मिला था, जिसमें जो है चार जो है पद्म विभूषण था, सत्रह जो है पद्म भूषण थे, जबकि एक सौ सात जो है पद्मश्री थे। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पूछा गया है, उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? राजा राममोहन राय, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, और इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D Swami Vivekananda. Swami Vivekananda जो है अठारह सौ तिरानवे में जो है वो शिकागो में गए थे, जहाँ पे उन्होंने शिरकत किया था वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन यानी विश्व धर्म संसद में जो है अपना सुप्रसिद्ध जो है भाषण दिया था। इस भाषण के तहत उन्होंने पश्चिमी देशों को भारत की संस्कृति को प्रभावकारी तरीके से प्रस्तुत किया था और इस प्रकार से वो क्या थे, हिंदूवाद के जो है सर्वश्रेष्ठ जो है प्रतिनिधि के रूप में माने जाते। अगला प्रश्न, निम्न में से किस रोग में हृदय सूली में जब पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं पहुँचता, हृदय पेशी में जब पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं पहुँचता तब सीने में दर्द होने लगता है। ऑप्शन है हार्ट फेलियर, एंजाइना, कैड और एनॉक्सिया। ये क्या होता है एंजाइना में, एंजाइना जो स्थिति होती है, एंजाइना में क्या होती है, इसमें जो है ना ये क्या होता है, पेक्टोरिसिस भी कहते हैं एंजाइना को जो है दूसरे भाषा में पेक्टोरिसिस भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, हृदय पेशी में जब पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं पहुँचता है तो सीने में दर्द होने लगता है। वहीं बात करते हैं हम जो है कैड की, तो कैड क्या है, यह जो है बीमारी जो है धमनियों के अंदर कैल्शियम, वाशर तथा अन्य रेशीय ऊतकों को जमा होने के कारण क्या होता है, इसमें आर्टियोली जो है संकरी हो जाती है, जिसके कारण ये समस्या होती है। अगर बात करते हैं यहाँ पे हार्ट फेलियर का, तो हार्ट फेलियर में क्या होता है, यह वैसी अवस्था है जिसमें जिसमें रक्त जो है ना हृदय शरीर के विभिन्न भागों में आवश्यकता अनुसार जो है नहीं पहुँच पाता है उसकी आपूर्ति। हार्ट फेलियर ठीक जो है हृदय घात की तरह नहीं होता है, ये जो है हार्ट फेलियर और हृदय घात दोनों जो है अलग-अलग होते हैं। हृदय घात में जहाँ हृदय की धड़कन बंद हो जाती है, तो वही हार्ट फेलियर में हृदय पेशी को रक्त आपूर्ति अचानक से अपर्याप्त होने के कारण जो है क्षति पहुँचती है, तो इसे आप याद रखिए। अगला प्रश्न पूछा गया है, राजसमंद झील जो है किस राज्य की प्रमुख झील है? ठीक है, ऑप्शन है राजस्थान, तमिलनाडु, केरल और उत्तराखंड। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राजस्थान। ये जो है राजस्थान में स्थित है, यह जो है कृत्रिम झील है, इसका निर्माण जो है महाराणा राज सिंह द्वारा जो है उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में कराया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? आपके पास ऑप्शन है दिल्ली है, पुणे है, लाहौर है और मुंबई है। इसका सही उत्तर हो जाएगा मुंबई, क्योंकि क्या हुआ था, ये पहले जो होने वाला था पुणे में, लेकिन बाद में जो है इसे मुंबई जो है ट्रांसफर किया गया था, क्योंकि वो हैजा हैजा फैल गया था। ठीक है, तो यहाँ पे कहाँ पे हुआ था पूछा जाएगा, वहाँ पे कौन से विद्यालय में हुआ था, तो तेजपाल संस्कृत विश्व विद्यालय में किया गया था। और इसी समय यानी इसकी अध्यक्षता किसने किया था, तो इसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया था। और ये अधिवेशन पहला अधिवेशन था जो कि 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में आयोजित किया गया था। ये अध्यक्षता तो ये हमने किया था। ठीक है, तो यहाँ पे सॉरी यहाँ पे सुझाव जो है ना दादा भाई नौरोजी ने दिया था, जिसके नाम बदल के इसको जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस।
अगला प्रश्न है, वर्तमान समय में देश में राष्ट्रीय दलों की कुल संख्या कितनी है? आपके पास ऑप्शन है यहाँ पे तीन है, पाँच है, आठ है और नौ है। पहले यह क्या थी? आठ थी, जो कि बढ़ के अब कितनी हो गई है? नौ हो गई। गुजरात चुनाव जब संपन्न हुआ है तो उसमें आम आदमी पार्टी जो है एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में जो बन गई है। अब भारत में इसकी कुल संख्या नौ हो गई है। इस प्रकार से नौ कौन कौन है? बीजेपी है, कांग्रेस है, बीएसपी है, एनसीपी है, CPI, CPIM, TMC, NPP. NPP यहाँ पे जो है नॉर्थ ईस्ट की जो है पहली राष्ट्रीय पार्टी बनी हुई थी, ठीक है। और इसके अलावा जो है आप जो है आम आदमी पार्टी जो है, ठीक है। तो एनपीपी क्या है? नेशनल पीपुल्स पार्टी के रूप में इसे मतलब इसका नाम है। और हम जानते होंगे अगर कोई भी राष्ट्रीय दल बनने के लिए सामान्य शर्तें क्या है? सामान्य शर्तें ये है, उसमें से मिनिमम जो है, हाँ, इसमें तीन में से कोई एक शर्त है, जैसे कि जैसे क्या मानते हैं कि चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में उसकी मान्यता होनी चाहिए, यानी चार या उससे अधिक राज्यों में जो है वो मतलब राष्ट्रीय जो राजकीय जो पार्टी होती है, क्षेत्रीय पार्टी के रूप में उसे मान्यता मिलनी चाहिए। या इसके अलावे लोकसभा या राज्यसभा के विधानसभा चुनाव में चार या उससे अधिक राज्यों में कुल वैध मतों का कम से कम छह प्रतिशत उसे जो है मत प्राप्त होनी चाहिए, तब जाके उसे अ, मिलेगा। साथ साथ इसके अतिरिक्त एक भी कंडीशन ये भी बनता है कि उसे लोकसभा में कम से कम जो है चार सीट भी जीतना चाहिए, यानी इस कंडीशन के साथ जो है ये भी लागू होता है। या तीसरा कंडीशन क्या है? तीसरा कंडीशन क्या है इसका कि कम से कम तीन राज्यों से लोकसभा में कुल सीटों का कम से कम दो प्रतिशत वह सीट जीतना चाहिए। तो ये तीन कंडीशन में से कोई कंडीशन अगर फुलफिल करता है तब जाके किसी भी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी के रूप में मान्यता मिलती है। अगला प्रश्न है, गाय बैल के पालन में भारत का अग्रणी राज्य कौन है? ऑप्शन है राजस्थान, बिहार, पंजाब और पश्चिम बंगाल। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पश्चिम बंगाल। गाय बैल की, ठीक है, जबकि दूसरा स्थान पर कौन आता है? उत्तर प्रदेश आता है। और बात करते हैं यहाँ पे नस्लों की, तो अभी तक ले जो है कुल जो है तैंतालीस नस्ल पाई जाती है गाय भैंसों के। और विश्व पशुधन गणना जो अनुसार जो हुआ था तो उसके अनुसार से एक सौ बानवे दशमलव उनचास मिलियन जो है यहाँ पे गाय और बैल है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के पंद्रहवें मुख्यमंत्री कौन बने हैं? आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू, जयराम ठाकुर, प्रेम कुमार धूमल और वीरभद्र सिंह। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A Sukhvinder Singh Sukhu. ये सुखविंदर सिंह सुक्खू जो कौन है? कांग्रेस पार्टी से संबंधित है। अभी बात करते हैं उप मुख्यमंत्री के, तो वहां पे अभी उप मुख्यमंत्री कौन है? मुकेश अग्निहोत्री बने हुए। आ, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण जो है दूध मिठास हो जाती है? ऑप्शन है माइक्रोज, लैक्टोज, सुक्रोज और सेरोटिन। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B lactose. Lactose के कारण जो दूध जो है मिठास हो जाता है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा गैस चूने पानी को सफेद बनाता है? ऑप्शन है अमोनिया, कोबाल्ट, कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरीन। क्या होता है चूने चूने पानी जैसे सी सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, इसके साथ जो है कार्बन डाइऑक्साइड की हम अभिक्रिया कराते हैं तो क्या बनता है? सी ए सी ए सी ओ थ्री बनता है और एच टू ओ बनता है। तो ये जो है ना सी ओ टू के कारण ही जो है चूने का पानी जो है सफेद हो जाता है, जिसका प्रयोग कहाँ करते हैं हम सफेदी करने के लिए करते हैं, ठीक है। ये का प्रयोग जो हम सफेदी करने के लिए करते हैं। तो ये जो है किसके कारण संभव हो पाता है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण संभव। अगला प्रश्न पूछा गया, अंत्योदय अन्न योजना की शुरुआत कब किया गया था? आपके पास ऑप्शन है उन्नीस सौ उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हजार, फिर है उन्नीस सौ उनासी है और दो हजार छह। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो हजार ईस्वी ठीक है, इसका सही उत्तर है दो हजार। इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था? इसका प्रमुख उद्देश्य है कि खाद्य सुरक्षा प्रदान करे, भारत को जो है ना भूखे की समस्या से निदान दिलाना है। अगला है यहाँ प्रश्न है मल्टीप्लीकेशन का है, ठीक है, पाँच भगे पाँच का पाँच गुने दो जो, ठीक है। तो पहले क्या करते हैं हम, पहले का का जो है सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच भगे पाँच फिर पचा पच्चीस गुने हो जाएगा दो जोड़ दो भगे दो, यहाँ फिर दो दूना चार हो जाएगा गुने पाँच। अब इसे आप सॉल्व करेंगे तो पाएंगे, तो इसे सॉल्व कीजिएगा तो पाँच बटा पच्चीस तो क्या हो जाएगा, एक बटा पाँच हो जाएगा, गुने हो गया दो जोड़ दो बटा चार गुने हो गया पाँच, दो बटा पाँच हो गया ये, फिर यहाँ पे एक यहाँ पाँच बटा हो जाएगा दो, सॉल्व कीजिए दस आ गया, पाँच दूना दस, दो दूना चार और यहाँ पे पाँच पच्चीस यानी उनतीस बटा हो गया दस, इसका सही उत्तर हो जाएगा उनतीस बटा दस, जो कि ऑप्शन नंबर। आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया भारत में पहले ग्रीन अना, ग्री, पहले मोटे अनाज से संचालित होने वाले green field based ethanol plant का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? ऑप्शन है इंदौर, लखनऊ, कोल्लम और पूर्णिया बिहार। तो ये जो है पहले, ये जो है भारत की पहली जो है green field green field green based ethanol plant जो है, यानी अनाज से ये बनेगा जो कि इथेनॉल प्लांट है, तो ये जो है पूर्णिया बिहार में बना। नंबर डी इसका सही। अगला ऑप्शन है अस्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया था? रैयतों के साथ, किसानों के साथ, बिचौलिए के साथ या जमींदारों के साथ? तो अस्थायी बंदोबस्ती जो है यह जमींदारों के साथ किया गया था। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अस्थायी बंदोबस्ती जो है उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्ती प्रणाली के प्रारंभ किया था। इससे जो है इस्तमरारी, जागीरदारी या मालगुजारी एवं विश्वेंदारी आदि भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता था। इस व्यवस्था जो है यह व्यवस्था बंगाल, बिहार, उड़ीसा तथा उत्तर प्रदेश के बनारसी तक क्षेत्रों तक लागू थी। इसके अंतर्गत समूचे ब्रिटिश भारत के क्षेत्रफल का लगभग 19% हिस्सा शामिल, ठीक है। यहाँ पे इस यह जो है 19% भारत के भूभाग पर जो है यह प्रणाली लागू थी। इसके अंतर्गत क्या था, जमींदारों को एक नए वर्ग को, जमींदारों के एक नए वर्ग को भूस्वामी घोषित कर दिया गया था, जिसे जो है भूमि लगान का दस बटा ग्यारहवां भाग कंपनी को देना पड़ता था, जबकि यह एक बटा ग्यारहवां भाग भी अपने सेवाओं के लिए पास में रख लेता था। तो अस्थायी बंदोबस्ती के अंतर्गत जो है जमींदार छोटे पूंजीपति थे। तो यह जो है अस्थायी बंदोबस्ती किसके साथ किया गया था? यह जमींदारों के साथ किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लिबर्टी पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है F A Hayek, Adam Smith, Marshall और केन्स। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A H F Hayek. इसे जो है नोबेल यानी कि नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में, इसे जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था तथा ये जो हायेक जो है ब्रिटिश के अर्थशास्त्री है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि इंग्लैंड के लीचेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम किस महान भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है? तो ऑप्शन है सौरभ गांगुली, सुनील गावस्कर, कपिल देव और सचिन तेंदुलकर। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B Sunil Gavaskar. Little master के नाम पे जो है इसका नाम बदल के जो है रख दिया गया है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि हाइड्रोजन के अणु, हाइड्रोकार्बन के अणुभारों को घटते अनुक्रम के अनुसार जो है इन सबको आपको सजाना है। जैसे इथेनॉल है, ब्यूटेन है, प्रोपाइन है, एथीन है, ठीक है। ये चार जो है हाइड्रोकार्बन दिए गए हैं। चार हाइड्रोकार्बन को जो है उनके घट अणुभार के घटते क्रम, यानी जो सबसे पहले बड़ा होगा उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद छोटा, उसके बाद छोटा, ऐसे इसको सजाना है। तो देखेंगे हम, यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको क्या है पहला, यहाँ पे क्या एल्केन, एल्काइन और एल्काइन है, ठीक है, तीन तो यहाँ पे मिल रहा है और चौथा जो है यहाँ पे एथेनॉल जो है जो अल्कोहल ग्रुप से है। तो अल्केन का सूत्र क्या होता है, C N S two N plus two होता है। अल्कीन का उसमें से फिर दो घटा दिए टू एन होता है। अल्काइन में फिर उससे दो घटा दिए सी एन माइनस टू होता है। तो यहाँ पे अल्कीन के रूप में ब्यूटेन लिया ऑप्शन में लिया गया है, अल्कीन के रूप में एथीन है, एकाइन के रूप में जो है प्रोपाइन लिया गया है। जबकि अल्कोहल का क्या होता है, यहाँ ओ एच क्या है, ये जो है फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है, जैसे C H three O H, ठीक है, मेथनॉल यहाँ पे बन गया। तो उसी प्रकार से यहाँ पे क्या एथेनॉल लिया गया है, तो C two H five O H, या इसको और क्या लिख सकते हैं, सी टू एच सिक्स ओ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है इन सबका पहले अणुभार निकालना है। तो हमें एक छोटा सा यहाँ पे हिंट्स देता हूँ, अणुभार निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो देखिए अणुभार निकालने के लिए हम यहाँ पे लेंगे, जैसे कि हम छोटे से ही लेते हैं ब्यूटेन का। ब्यूटेन का क्या है, सी फोर एच टेन है। यहाँ पे कार्बन के कितने पार्टिकल है, चार है, और जानते हैं हम कार्बन का एटॉमिक मास कितना होता है, बारह होता है, ठीक है। फिर हाइड्रोजन के कितने पार्टिकल है, दस है, और इसका अनुभार एटॉमिक मास कितना होता है, वन होता है। तो बारह चौका अड़तालीस और यहाँ पे हो गया दस, तो टोटल कितना हो गया अंठावन जो है एम, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप सबका निकालेंगे, अल्केन का, यहाँ ब्यूटेन का, एथीन का, प्रोपाइन का, एथेनॉल का, तो पाएंगे इसका अंठावन है, इसका अट्ठाईस है, इसका बयालीस है, इसका छियालीस है। तो सबसे बड़ा कौन हो गया इसमें, ब्यूटेन का हो रहा है ना, तो सबसे बड़ा यहाँ पे आपको कौन हो गया, ब्यूटेन हो गया। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, चलिए पहले देखते हैं, पहले क्या हो जाएगा यहाँ पे ब्यूटेन हो गया एक, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, ब्यूटेन के बाद में हो जाएगा अल्कोहल, तो अल्कोहल में कौन आ जाएगा, एथेनॉल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी सी हो जाएगा, ब्यूटेन, एथेनॉल, प्रोपाइन और उसके बाद में एथीन जो है सबसे छोटा है। <clears throat> अगला प्रश्न है यहाँ पे कि ऑटोमोबाइल इंजनों में प्रतिहिम के रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? आपके पास ऑप्शन दिया गया है, प्रोपिल अल्कोहल है, मिथेनॉल है, एथेनॉल है, मिथेनॉल है और एथिलीन ग्लाइकोल। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D. Ethylene glycol क्या होता है? एंटी फ्रीजिंग एजेंट होता है। यह ईंधनों को जो है ना जमा नहीं होने देता है। यानी जैसे ठंडे प्रदेशों में क्या होता है, ठंडे प्रदेशों में क्या होगा, ये अगर हम वहाँ की जो लिक्विड में जो कि फ्यूल है, अगर वहाँ पे एथिलीन ग्लाइकोल नहीं डालेंगे तो जम जाएँगे, वो जो है सॉलिड फॉर्म में चले जाएँगे, जिसके कारण जो है काफ़ी समस्या होने लगती है। तो एथिलीन ग्लाइकोल क्या होता है, एक एंटी फ्रीजिंग एजेंट के रूप में काम करता है। तो यही कारण है कि इसका प्रयोग जो है प्रतिहिम जो है प्रतिहिम इंजनों में किया जाता है और साथ साथ जहाँ पे ठंडी प्रदेश तो होती है वहाँ पे इसे ईंधन में मिक्स करके किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि एक व्यक्ति अपने बॉस की डांट खाने के बाद, ठीक है, डांट नहीं डांट, डांट खाने के बाद अपनी चपरासी पर क्रोध करता है, यह उदाहरण किसका है? यह उदाहरण ऑप्शन ए है प्रक्षेपण है, प्रतिक्रिया निर्माण है, विस्थापन है या दमन है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह विस्थापन है। विस्थापन मतलब यहाँ से, यहाँ से किसी ने इसको डांटा, ठीक है, तो क्या करेगा वो अपने लोएस्ट वाला जो होता है ना, यानी कि निम्न क्रमीय वर्ग होता है उसको वह डांटेगा। तो यह प्रेशर जो है ऊपर से आएगा तो वह नीचे तक जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, विस्थापन हो रहा है, यहाँ से प्रेशर यहाँ आया और यहाँ से प्रेशर यहाँ जाएगा और उसके नीचे अगर कोई चपरासी होगा तो फिर वहाँ जाएगा। तो ये विस्थापन प्रक्रिया से होता है। अगला प्रश्न है, किस राज्य के तंदूर तंदूर लाल चने को भौगोलिक संकेतिक जीआई टैग प्राप्त किया गया, दिया गया है? इसका ऑप्शन दिया गया है, देखेंगे, मध्य प्रदेश है, तेलंगाना है, फिर यहाँ पे क्या है, उत्तर प्रदेश है, ठीक है, और यहाँ पे महाराष्ट्र है। इसका सही उत्तर हो जाएगा तेलंगाना। तेलंगाना से जो है तंदूर लाल चने जो है तेलंगाना से संबंधित है, वहीं से, और उसको जो है जीआई टैग दिया गया है। अगला प्रश्न है, हो गया, ठीक है, यहाँ पूछा गया है निम्न में से किस लकड़ी का प्रयोग खिलौना बनाने तथा नक्शा नक्काशी के लिए किया जाता है? ऑप्शन है सखुआ है, हल्दू है, से, सेमल है और सागौन है। इसका क्या हो जाएगा, हल्दू हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पूछा गया है, सॉरी, ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है। यहाँ एक व्यापारी के पास जो है तीन प्रकार के जो है दूध के बर्तन की मात्रा है, ठीक है। एक में जो है क्या चार सौ पैंसठ लीटर वाला है, फिर जो है पाँच सौ सत्ताईस लीटर है और पाँच सौ उनसठ लीटर है। उसे पूरा दूध बिना मिलाए भरने के लिए एक ही माप के कम से कम कितने बर्तन चाहिए, ठीक है। अब यहाँ देखिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले तो हमें इस प्रकार के जो भी क्वेश्चन होते हैं तो चार सौ पैंसठ, फिर क्या है पाँच सौ सत्ताईस और पाँच सौ नवासी, इस तीनों का हमें निकालना होगा क्या, एच सी एफ। जब हम इसको एच सी एफ निकालेंगे तो पाएँगे इसका एच सी एफ आएगा थर्टी वन, यानी वह बड़ी से बड़ी संख्या जो इस तीनों को डिवाइड करे वो कितना आएगा थर्टी वन। अब इसको निकालने के बाद में क्या करेंगे, हाँ भाग गया। तो इसके बाद क्या करेंगे कि जो भी यहाँ संख्या है, पहला संख्या है चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंसठ को हम इकतीस से डिवाइड कर देंगे। फिर उसके बाद पाँच सौ सत्ताईस है, इसको भी इकतीस से डिवाइड कर देंगे। फिर पाँच सौ नवासी है, इसको भी हम इकतीस से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे करेंगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। फिर यहाँ प्लस करेंगे सत्रह आ जाएगा, फिर यहाँ प्लस करेंगे नौ आ जाएगा, एंड टोटल जो कितना आ जाएगा फिफ्टी वन। यानी कि वह फिफ्टी वन लीटर का जो है कम से कम जो है एक माप होगा जो फिफ्टी वन जो कि इसमें यूज किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर का सही होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किस कार्य को सत्रह सौ तिहत्तर रेगुलेटिंग एक्ट के तहत नहीं किया गया था। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, पहला देखिए, बंगाल में गवर्नर जनरल को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा गया, एकदम कहा गया था। कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना हुआ था, ये भी सही है। कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार की छूट मिली थी, नहीं, इसे छूट जो है उसको नहीं मिली हुई थी। अगला प्रश्न पूछा गया है, कंपनी के कर्मचारियों को भारतीयों से उपहार लेना प्रतिबंधित किया गया था, ये भी सही है। तो इसका गलत कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका गलत है। ठीक है, तो यहाँ पे सॉल्यूशन जो है आप पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया समाजशास्त्र के पिता के रूप में किसे मानते हैं। यहाँ ऑप्शन है मूलर है, पेट्रोक है, मैक्स वेलर है और अगस्त कॉमट है। अगस्त कॉमट को जो है समाजशास्त्र के पिता के रूप में माना जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो। अगला प्रश्न है, आत्मविश्वास में स्तर की कमी का परिणाम क्या हो सकता है। खराब रुचि, निरसन हो गया, निम्न रुचि है और अगला क्या है, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा खराब कार्य। अगर आत्मविश्वास के स्तर में आपको कमी होगा तो कोई भी काम आप सही से नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पे आप खराब का-, खराब कार्य करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है, नदियों में जल प्रदूषण को मापा जाता है क्लोरीन की घुली हुई मात्रा से, ओजोन की घुली हुई मात्रा से, नाइट्रोजन की घुली हुई मात्रा से या ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से। तो ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा जो है बीओडी जो है बायो बायोकेमिकल जो है ऑक्सीजन डिमांड जो होता है उसके थ्रू जो है हम क्या करते हैं, आ, मतलब यही जो है प्रदूषण को मापा जाता है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बीओडी का फुल फॉर्म क्या होता है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। इसके थ्रू जो है नदियों के जल के प्रदूषण मापा जाता है। ठीक है, जबकि क्लोरीन का प्रयोग जो है वो शुद्ध करने, पानी को शुद्ध करने में होता है, और ओजोन जो ओ थ्री समझ ही रहा है, नाइट्रोजन जो है एन टू का प्रयोग जो है यहाँ जैसे कि राइबोजियम जो जरूर होती है वहाँ पे इसका प्रयोग जो है देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, रेगुर किस प्रकार किस मिट्टी का दूसरा नाम है। ऑप्शन है लाल मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइल मिट्टी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, काली मिट्टी। रेगुर मिट्टी के नाम जो है दूसरा क्या है, काली मिट्टी है। इसके अलावा जो है रेगुर यानी इसे कावा मिट्टी भी बोलते हैं, ठीक है, या इसको जो कपास मिट्टी भी नाम से ही जाना जाता है। काली मिट्टी का भौगोलिक क्षेत्र कहाँ विस्तार जो है महाराष्ट्र राज्य में देखा।
अगला प्रश्न यहाँ पूछा गया है कि साहित्य नोबेल पुरस्कार 2022 जीतने वाली एनी एनॉक्स का संबंध किस देश से है? ऑप्शन दिया गया है ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस और अमेरिका। इसका सही उत्तर हो जाएगा फ्रांस। ये फ्रांस से संबंधित है एनी एनॉक्स। एनी एनॉक्स ने जो एक फ्रांसीसी लेखिका है, ये जो है जो अवार्ड दिया जाता है स्वीडिश एकेडमी की तरह तरफ से यह दिया जाता है। उन्हें यह पुरस्कार अपने लेखन में साहस और तटस्थता के साथ व्यक्तिगत स्मृति के जड़ों, व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करने के लिए दिया गया है। अगला प्रश्न पूछा गया, अधिक ऊंचाई पर जाने पर द्रव का क्वथनांक क्या होता है? ऑप्शन है बढ़ता है, घटता है, नियत रहता है या शून्य रहता है। तो जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाए, क्वथनांक क्या होता है? क्वथनांक वो जो है तापमान होता है जिस पे कोई जो है चीज क्या होता है वो मतलब उबलने स्टार्ट होता है, यानी जहाँ वो वह वायुमंडलीय दाब जहाँ पर जो है कोई भी द्रव जो है खौलना स्टार्ट कर देता है वो कहलाता है क्वथनांक। तो जैसे जैसे हम ऊपर की ओर बढ़ते हैं वैसे वैसे क्या होता है, वायुमंडलीय दाब कम होते जाता है। तो ये स्वाभाविक है, जैसे ही वायुमंडलीय दाब कम होगा तो वहाँ क्वथनांक भी क्या होगा, कम होगा। यही कारण है कि जब हम पहाड़ की चोटी पे जाते हैं तो वहाँ पे खाना बनाना क्या होता है, आसान होता है? नहीं, खाना बनाना वहाँ पे वहाँ पे थोड़ा दुष्कर हो जाता है, क्योंकि वहाँ क्वथनांक क्या होता है, वह नीचे आ जाता है। जिस पानी को वहाँ पे जिस पानी को जो है 373 डिग्री से केल्विन पे जो है उबलना चाहिए, मतलब कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे होना चाहिए, वहाँ पे क्या होता है वह नीचे की तरफ आ जाता है, 50-60 पे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि वहाँ पे ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ दाब कम हो रहा है, उसके कारण क्वथनांक भी कम हो जाएगा। तो जो चीज जल्दी वहाँ पे, यहाँ पे अपने धरती पे जो चीज़ उबलने में 100 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए तो वहाँ पे 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे ही होगा। तो अगर वहाँ पे हम दाल बनाएंगे, दाल को सीझने के लिए अगर जो है 105 110 जो भी डिग्री होगा, लेकिन वहाँ पे क्या उसको 45 से 50 डिग्री ही मिल रहा है प्रारंभिक अवस्था में, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, दाल बनाना जो है आसान नहीं होगा, उबलने में ज़्यादा समय लगेगा। तो ये भी क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस आ, कौन से जो है तत्व समूह है, ठीक है, जिसमें जो है पृथ्वी की जीवन उत्पत्ति के लिए मूलतः उत्तरदायी है। ऑप्शन है hydrogen, oxygen, sodium, carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, calcium, phosphorus और कार्बन, हाइड्रोजन और पोटेशियम। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कार्बन तो चाहिए ही, तो कार्बन तो एक ही ऑप्शन में मिल ही रहा है, एक यहाँ भी है, तो हाइड्रोजन पोटेशियम छोड़िए, तो कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ थोड़ा देख लीजिए, यहाँ पे क्या है, पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के मूल उत्तरदायी तत्व कार्बन, हाइड्रोजन तथा नाइट्रोजन से मिलकर बने सरल यौगिक रहे हैं, जो आगे चलकर बने जटिल यौगिकों का पूर्वगामी है। अगला प्रश्न पूछा गया, निम्न में से किस वृक्ष को जंगल की आग नहीं कहते हैं? ऑप्शन है ढाक, टेसु, किंसुक और केंथ। देखिए ढाक है, टेंसु है, किंसु है और केंथ है, इनमें से जो है केंथ को जो है ना जंगल की आग नहीं कहते हैं। देखिए यहाँ पे पलाश नामक वृक्ष की लाल रंग के कारण आकर्षक फूलों के कारण इसे जंगल का भाग कहा जाता है, ठीक है। पलाश वृक्ष जो है आग होगा, नोट भाग, ठीक है, इसे आग कहा जाता है। पलाश वृक्ष जो है जैसे यहाँ पे छूल, परसा, ढाक, टेसु, किंसुकु और केसु, इन सबको क्या है जंगल, जंगल की आग कहा जाता है, ठीक है। इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? ब्यूटिमा मोमोस्पर्मा होता है। अगला प्रश्न पूछा गया है, मंत्रिमंडल के संदर्भ में निम्नलिखित से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन है, यह मंत्रिमंडल एक, यह मंत्रिपरिषद का एक भाग है, इसमें केवल कैबिनेट स्तर के मंत्री शामिल होते हैं, मंत्रिमंडल में 20 से 25 मंत्री होते हैं। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन में मंत्रिमंडल कैबिनेट शब्द जोड़ा गया। चलिए देखते हैं, यहाँ देखिए पूछा गया कौन सा कथन सत्य नहीं है। यहाँ पे ये सही लग रहा है, ये सही है, ये भी सही है। मंत्रिमंडल में जो है ना 20 से 25 सदस्य नहीं होते। मंत्रिमंडल में जो है आपको ये जो है छोटे आकार का निकाय होता है जिसमें जो है 15 से 20 ही मंत्री होते हैं। ये जो है गलत है, ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो। अगला प्रश्न पूछा गया, किसी तत्व के परमाणु के इन कोष में कुल इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी? अब कोई भी इलेक्ट्रॉन, यहाँ ऑप्शन है अठारह है, आठ है और बत्तीस है, यहाँ पे क्या बत्तीस है। अब यहाँ कोष जो है, ठीक है, यहाँ पे के एल एम एन, ठीक है, जो भी यहाँ पे कोष होगा, तो ये कोष में जो है संख्या क्या होता है, टू एन स्क्वायर होता है, ठीक है। जो अधिकतम जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी वो क्या होता है, टू एन के अनुसार होगी। यहाँ पे पूछा है क्या है, एन कोष में, तो एन कोष यहाँ पे यानी के कितना है, वन है, एल यहाँ पे टू है, एम यहाँ पे थ्री है, तो एन यहाँ पे कितना है, फोर है। तो यहाँ पूछा गया है एन कोष में, तो एन के कोष को अगर निकालेंगे तो देखिए यहाँ पे टू हो गया और एन का वैल्यू कितना है, चार हो गया, चार का स्क्वायर तो चार चौका सोलह गुना दो बराबर कितना हो गया, बत्तीस। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बत्तीस, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इसमें पूछा गया है बासठ में दो हजार बा-, दो हजार बाईस में आयोजित एक मिनट, 2022 में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल का कौन सा संस्करण था? इसका जो है ऑप्शन है आपको बत्तीसवां है, बीसवां है, इकतीसवां है और बाईसवां है। तो ये जो बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल जो है ये संपन्न हुआ था 2022 में। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल जो है कहाँ पे संपन्न हुआ था? बर्किंघम में संपन्न हुआ था, ठीक है, जो कि बर्किंघम कहाँ पड़ता है? यूके में पड़ता है। इसका शुभंकर कौन था? यहाँ पेरी था, जो कि क्या है, एक बहुरंगी बैल है। इसका आदर्श वाक्य था सभी के लिए खेल। अगर बात करते हैं तेईसवें राष्ट्रमंडल खेल, तो तेईसवें राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन जो है, सॉरी यहाँ तेईसवें जो है, तेईसवें राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन किया जाएगा, ये होगा ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा। विक्टोरिया जो है वहाँ का प्रांत है, वहाँ पे तेईसवें जो है राष्ट्रीय राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन किया जाएगा और इसका उद्घाटन मैच उम्मीद है कि मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड में किया जाएगा। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन है? क्षेत्रफल की दृष्टि से आपका ऑप्शन है गोवा है, सिक्किम है, मेघालय और नागालैंड। तो सब क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन है? वो है आपको गोवा है। जबकि जनसंख्या के आधार से अगर पूछा जाता तो हो जाता हमको सिक्किम हो जाता।
ठीक है, और जनसंख्या के हिसाब से अगर सबसे बड़ा राज्य पूछा जाता तो वह उत्तर प्रदेश हो जाता, जबकि क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा राज्य पूछा जाता तो वो जो है राजस्थान। अगला प्रश्न पूछा गया है, यदि किसी दी गई समयावधि में कीमतें तथा मौद्रिक आय दोनों दुगुनी हो जाए तो वास्तविक आय क्या होगा? देखिए यहाँ पे क्या हो जाए, कीमतें और आय, जो आपकी जो वस्तुओं की कीमत है और साथ साथ आय दोनों क्या हो जाए, दुगुनी हो जा रही है। ठीक है, जो भी आप पहले दस रुपया कमाते थे और पाँच रुपया में अगर कोई चीज खरीद रहे थे, आगे चल के आप कितने कमाए, बीस रुपया कमाए, लेकिन जो आप चीज पाँच रुपया में कमा रहे थे वो अब कितना हो गया, दस रुपया हो गया। तो दोनों चीज में क्या होगा, आपको दोगुने हो रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे वहां भी बचत आपकी आधी हो रही थी, यहाँ भी बचत आपको आधी हो रही है। तो इस केस में जो वास्तविक आय क्या होगी, वास्तविक आय जो होगी ना वो क्या होगा, अपरिवर्तित होगी। ऑप्शन नंबर सी इसका हो जाएगा, सत्तर का। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया है जिला साख योजना बनाई जाती है लीड बैंक के अंतर्गत, नाबार्ड के अंतर्गत, जिला पंचायत के अंतर्गत और सेबी के अंतर्गत। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, lead bank के तहत। आरबीआई ने दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में लीड बैंकिंग योजना की प्रारंभ की थी। इसके अंतर्गत प्रत्येक बैंक को एक जिला आवंटित किया जाता है, उस बैंक को लीड बैंक की संज्ञा दी जाती है। अगला प्रश्न है, <clears throat> चंद्रयान भारत का पहला चंद्रमा मिशन था, जबकि यह विश्व का कौन सा मिशन था? चंद्रयान भारत का जो प्रथम, इसका ऑप्शन दिया गया सोलह है, सड़सठ है और तिरसठ है और यहाँ पे क्या है, अड़सठ है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अड़सठवा। भारत का पहला था लेकिन यह विश्व का जो है अड़सठवा था। चंद्रयान प्रथम का जो प्रक्षेपण कहाँ कब किया गया था, 2008 में किया गया था। और बात करते हैं प्रथम चंद्रयान अभियान का, तो इसने सोवियत संघ ने किया था, उन्नीस सौ उनसठ में भेजा था। अगला प्रश्न पूछा गया है nine point six four eight गुणे ten to the power four calorie per mole जो है निम्नलिखित में किसका नियतांक है? आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं रिडबर्ग, बोल्ट्जमान, फैराडे और जो है प्लांक नियतांक। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फैराडे का जो है नियतांक। अगर बात करते हैं, यहाँ देखिए सॉल्यूशन थोड़ा देख लेते हैं। फैराडे में ये आपको देखिए ले नाइन पॉइंट सिक्स पॉइंट, ये चार्ट याद रख लीजिएगा आप लोग। फैराडे का जो है प्रतीक जो है एफ से है और इसका मान जो है यहाँ पे दिया है। उसी प्रकार से रिडबर्ग का, प्लांट्स का, वोल्टेज का और सर्वती गैस का जो है सारे को मान दिए गए हैं। कांस्टेंट जो है आजकल एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसे आप देख लें। अगले प्रश्न पूछे गए हैं कि सियाल सीमा तथा नीफे के रूप में भूभर्ग का विभाजन किसने किया था? आपके पास ऑप्शन है बैंडर ग्रेट, होम्स ने, स्वेस ने और डेली ने। इसका सही उत्तर हो जाएगा स्वेस, ऑप्शन नंबर सी, स्वेस ने किया था। बात करते हैं सियाल, सीमा और नीफे, तो सियाल, सीमा और नीफे क्या होता है, ये जो है ये इसको जो है इन्होंने जो है एडवर्ड स्पेस ने इसे पृथ्वी के तीन भागों के रूप में बांटा था। सियाल क्या है, सियाल, सियाल, सियाल में क्या होता है, सिलिका और एल्युमिनियम की प्रचुरता होती है, यह पृथ्वी के सबसे बाहरी परत होती है। जबकि सीमा की बात करते हैं तो सीमा में क्या होता है, सिलिका और मैग्नीशियम की मात्रा होती है, पृथ्वी के मध्य परत होता है। वहीं बात करते हैं नीफे की, तो निकेल और फेरस होते हैं, यह पृथ्वी की आंतरिक परत होती है।
अगला प्रश्न है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न प्राप्तकर्ता प्रसिद्ध खिलाड़ी मनप्रीत सिंह का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन है फुटबॉल, पैराशूटिंग, हॉकी और मुक्केबाजी। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, hockey. Manpreet Singh का संबंध हॉकी खेल से है, ठीक है। और आपको बता दें अभी हाल फिलहाल में जो अभी विश्व हॉकी जो है चल रहा है, ये भी क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे, जो कहाँ पे हो रहा है, भुवनेश्वर में हो रहा है, जहाँ की विश्व में सबसे बड़ी हॉकी स्टेडियम बनाया गया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। परम शून्य ताप क्या है? परम शून्य ताप यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे किसी भी तापमान पैमाने का आरंभिक बिंदु है, सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान है, वह तापमान जिस पर सभी द्रव्य पदार्थों का बर्फ वाष्प जम जाता है, वह तापमान जिस पर सभी बर्फ जो है सभी पदार्थ वाष्पीय प्रवस्था में होते हैं। ये क्या परम शून्य ताप क्या होता है? सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम जो है ये तापमान होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी ही सही होगा, ठीक है। और अगर पूछा जाता है कि यह कितना होता है तो ये होता है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेंटीग्रेड या जीरो डिग्री केल्विन होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया भारत डायनामिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है? आपके पास ऑप्शन है हैदराबाद, कलकत्ता, नई दिल्ली, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हैदराबाद। ये जो है हैदराबाद है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1970 में की गई। अगले प्रश्न में पूछा गया है कि जयंतिया जनजाति निम्न से किस राज्य में पाई जाती है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मेघालय, मध्य प्रदेश। तो गारो, खासो, जयंतिया ये तीनों जो है कहाँ पाई जाती है? ये मेघालय में पाई जाती है। इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। और इसमें इस, ये भी देख लीजिए, यह जो है जयंतिया मेघालय के, ठीक है, यह खासी की उप जन उप आदिवासी समूह है, इसे जो है सिंटिक के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन के समय विदेशों में फंसे लगभग पंद्रह सौ के करीब होंगे, ठीक है, भारतीय नागरिकों को घर लाने के लिए विदेश में विदेश मंत्रालय द्वारा कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो operation Meghchand, operation Vande Bharat mission, operation Sard Hawa या ऑपरेशन मिशन सागर। तो ऑपरेशन जो है वंदे भारत जो है ऑपरेशन जो है लागू किया गया था उस समय, ठीक है, विदेश में फंसे हुए भारतीयों को लाने के लिए। अगला प्रश्न है, किस पंचवर्षीय योजना में कृषि ने ऋणात्मक कृषि ने ऋणात्मक विकास जो है प्रदर्शित किया था? ऑप्शन है दूसरी, तीसरी, चौथी या पांचवी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, तीसरी पंचवर्षीय। तीसरी पंचवर्षीय योजना में जो है उसमें ऋणात्मक दिया गया था, लेकिन जैसे ही जो है तीसरी पंचवर्षीय खत्म हुआ, यानी कि उसके बाद की जो बात करते हैं, तीसरी पंचवर्षीय में तो ऋणात्मक दिखाया है, लेकिन जो उन्नीस सौ इकसठ पैंसठ के दौरान जो है कृषि उत्पादन में जो है वृद्धि दर दिखाया गया था, जो कि वन परसेंट दर। तो यहाँ प्रश्न आते हैं कि उन्नीस सौ इकसठ पैंसठ के दौरान कृषि उत्पादन में वृद्धि दर कितना था, तो वह एक प्रतिशत। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पूछा गया है कि सरकारी व्यय को नियंत्रित करने का प्रावधान है, सरकारी व्यय को नियंत्रित करने का प्राधिकारी है रिजर्व बैंक, योजना आयोग, वित्त आयोग या वित्त मंत्रालय। इसका सही हो जाएगा वित्त मंत्रालय, ऑप्शन नंबर।
ठीक है, इसमें क्या होता है, राष्ट्रीय व्यय को इसके पास होता है वित्त मंत्रालय के पाँच विभाग होते हैं, जिसमें आर्थिक कार्य विभाग है, व्यय विभाग है, राजस्व विभाग है, वित्तीय विनिवेश विभाग तथा वित्तीय सेवा विभाग। अगला प्रश्न है, पूछा गया है मणितोम्बी सिंह मणिपुर के एक डॉट डॉट खिलाड़ी है। ये मणितोम्बी सिंह जो है मणिपुर के कौन से खिलाड़ी है? ये जो है एक फुटबॉल खिलाड़ी है, वहाँ के जो लोकल जो है फुटबॉल खिलाड़ी काफी प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न बढ़ता है, तारे अपने ऊर्जा निम्न में से किस प्रकार से प्राप्त करते हैं? ऑप्शन दिया गया है आपको नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, रास, रासायनिक ऊर्जा और गुरुत्वाकर्षण। यहाँ देखिए तारे में क्या होता है, नाभिकीय संलयन होता है, जबकि यहाँ पे परमाणु विस्फोट जो होता है वहाँ पे नाभिकीय विखंडन होता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय संलयन। अगला प्रश्न के बढ़ते पूछा गया, विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 के अनुसार खुशहाल देशों में भारत का स्थान कौन सा है? ऑप्शन है 103, 117, 122 और 136। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 136। विश्व खुश, खुशहाली सूचकांक जो है ये जारी किया जाता है सतत विकास कार्यक्रम के द्वारा जारी किया जाता है। अब की बार जो है 146 देशों को इसमें शामिल किया गया था, जिसमें फिनलैंड को प्रथम स्थान मिला है, जबकि अफगानिस्तान जो है सबसे दुखी राष्ट्रों में मतलब सबसे निचले पायदान पर था। अब इसके अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित से किस ग्रह में सर्वाधिक उपग्रह है? इनमें से किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह है? शुक्र है, शनि, बृहस्पति या अरुण। इसका सही उत्तर हो जाएगा बृहस्पति। बृहस्पति के पास जो है सर्वाधिक जो है उपग्रह है। बृहस्पति के पास जो है टोटल जो है कितने उपग्रह है? सेवेंटी नाइन उपग्रह है। वहीं जो है शुक्र की बात करते हैं तो इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। शनि के पास बासठ है, जबकि अरुण के पास जो है पचहत्तर उपग्रह है। बृहस्पति क्या है, एक जो है बहुत बड़ा जो है ग्रह है, ठीक है, सबसे बड़ा ग्रह है, किंतु यह गैसीय अवस्था में है। इस पर एसओ टू की अधिकता है, जिसके कारण यह हल्का पीला रंग का दिखता है। यह क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि बृहस्पति रंग का, बृहस्पति ग्रह का रंग हल्का पीला रंग किस गैस की उपस्थिति के कारण होता है? Carbon dioxide, SO two, NO two, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एसओ टू के कारण जो है हल्का पीला रंग का। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक परियोजना कार्य का उद्देश्य नहीं है? ठीक है, यहाँ किसी समस्या के कारणों का जानना, किसी समस्या का उन्मूलन करना, समस्या के बारे में सूचनाएँ एकत्रित करना, एक विशेष समस्या के परिणामों को ज्ञात करना। प्रश्न समझेंगे, परियोजना कार्य का उद्देश्य नहीं है। परियोजना में क्या करते हैं, एक प्रोजेक्ट लेते हैं तो वहां पे उन्मूलन स्टार्टिंग में नहीं करते, हम पहले कारणों को जानते हैं और उसके बाद जो है आ, उसके बाद जो है प्रावधान लाकर जो उसको समस्याओं का उन्मूलन करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, वहाँ पे कारणों को जानना पड़ेगा, उसके बारे में कारणों को जानेंगे कैसे, उसके लिए हमको सूचनाएं एकत्रित करना पड़ेगा। सूचनाएं जब एकत्रित कर जाएंगे तो उसका हम क्या करेंगे, विश्लेषण करेंगे, तब जाके हम कारणों का पता लगा पाएंगे और बाद में जब प्रोजेक्ट खत्म होगा तब उसके लिए हम कार्यक्रम चलाकर उसका उन्मूलन करेंगे।
अगला प्रश्न है, एक छाया की उत्पत्ति यह प्रदर्शित करता है। प्रकाश एक कण है, प्रकाश सरल रेखा में गमन करती है, प्रकाश एक ऊर्जा है, प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करती है। जैसे यहाँ से कोई प्रकाश जा रही है सरल रेखा में, यहाँ पे कोई व्यक्ति खड़ा है तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा तो यह दिखा रहा है, ठीक है, इसका जो प्रतिबिंब बनेगा यह दिखा रहा है कि जो प्रकाश यहाँ से सरल रेखा से आया है, जिसके कारण जो है इस पे पड़ने के बाद में रिफ्लेक्टेड होकर इसका जो प्रतिबिंब बन रहा है। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं, यहाँ पूछा गया है कि गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण किस राज्य ने मातृ गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण के लिए किस राज्य ने मातृ कवचम अभियान का शुरुआत किया? ऑप्शन है केरल, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश। इसका सही उत्तर हो जाएगा केरला, ऑप्शन नंबर एक। लॉर्ड मैकाले संबंधित है। लॉर्ड मैकाले का संबंध है किससे है? जैसे अंग्रेजी शिक्षा से, प्राथमिक शिक्षा से, सेना सुधार से या प्रेस सुधार से। तो प्रेस सुधार से यहाँ पे क्या थे, जो मेटकॉफ थे उनका जो है यहाँ पे जो है प्रेस के जो है मुक्तिदाता के रूप में मानते हैं। यहाँ पे अंग्रेजी शिक्षा से जो है लॉर्ड मैकाले का संबंधित है, क्योंकि इन्होंने जो है शिक्षा को जो है अंग्रेजी माध्यम में करने की वकालत की थी। ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जबकि प्रेस के सुधार से आता है क्या होता है, चार्ल्स मेटकॉफ आता है। अगला प्रश्न है, स्टॉक एक्सचेंज में निम्नलिखित में से कौन सट्टेबाज नहीं है? ऑप्शन है दलाल, तिजरिया, स्टैग और मंदरिया। तो तिजरिया, स्टैग और मंदरिया ये तीनों जो है ये सट्टेबाज है, लेकिन ये दलाल क्या है? ये जो है दलाल स्ट्रीट है, ये गली है जहाँ पे जो है बम्बई स्टॉक एक्सचेंज जो है अवस्थित है। तो ये दलाल जो है स्टॉक ये सट्टेबाज नहीं है, जबकि यह ये क्या है, एक स्ट्रीट का नाम है, दलाल स्ट्रीट। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पूछा गया है कि प्रधानमंत्री की मृत्यु या त्यागपत्र के पश्चात निम्न में से यानी उनका पद जो है कौन ग्रहण करता है। जैसे अगर त्याग पत्र देता है तो उसके बाद उसका पद कौन ग्रहण करेगा टेम्पररी रूप में। यहाँ ऑप्शन है उप प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, कैबिनेट मंत्री या इनमें से कोई नहीं। इसमें से कोई नहीं धन, क्योंकि जैसे ही प्रधानमंत्री अपना त्याग पत्र देता है वैसे ही क्या होता है, मंत्रिमंडल का विघटन हो जाता है। तो इसलिए वहां पे कोई भी जो है उनका मतलब सक्सेसर के रूप में जो है फिलहाल उस समय तक ले कोई यानी यह तुरंत जो है पद ग्रहण नहीं करता है, ठीक है, उस क्योंकि उस समय मंत्रिमंडल का विघटन हो जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया है, विश्व रेड क्रॉस <clears throat> विश्व रेड क्रॉस दिवस 2022 का थीम क्या था? ऑप्शन एक है humanity first, safety first, be human kinds और फैमिली सेफ्टी फर्स्ट। इसका सही उत्तर हो जाएगा बी ह्यूमन काइंड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। विश्व रेड दिवस जो है कब मनाया जाता है? ये जो है 8 मई को मनाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, सरिस्का निम्नलिखित में से किसका सुरक्षित स्थान है? ऑप्शन है सी, सिंह का है, हिरन का है, भालू का है या बाघ का है। तो ये जो है बाघ का सुरक्षित स्थान है। सरिस्का जो है कहाँ पे है? ये जो है राजस्थान में है। राजस्थान का जो है सरिस्का जो है राजस्थान में जो है अवस्थित है, ठीक है। यह जो है यह क्या है, टाइगर रिजर्व है। इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ अठहत्तर में, सॉरी सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान को 1978 में टाइगर रिजर्व में घोषित। अगला प्रश्न है, कल्याण संबंधी समितियों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपके पास ऑप्शन है, यह समितियाँ अनुसूचित जाति तथा जनजाति आयोगों के प्रतिवेदन की जाँच करके आवश्यक सुझाव देती है। यह समिति में कुल तीस सदस्य होते हैं। इस समिति में दस सदस्य लोकसभा तथा बीस सदस्य राज्यसभा के होते हैं। और डी है, इन सम, इस समिति में किसी मंत्री को सदस्य नहीं बनाया जाता है। क्या होता है, ये तो सही है, ठीक है। यहाँ पे इस समिति में 10 सदस्य जो है लोकसभा तथा 20 सदस्य राज्यसभा से, ऐसा नहीं है। इसमें क्या होता है, 20 सदस्य जो होता है आपको लोकसभा से होता है, जबकि 10 दस सदस्य जो होता है वो राज्यसभा से होता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका ये कथन गलत है, बाकी सभी इसका नंबर सी, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया था? 1909 भारतीय काउंसिल अधिनियम, 1919 भारत सरकार अधिनियम, 1947 भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम या 1935 का भारत सरकार अधिनियम। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1935 का भारतीय सरकार अधिनियम। इसके तहत क्या किया गया था कि संवैधानिक निरंकुशता सिद्धांत लाया गया था। यह अधिनियम ब्रिटिश संसद द्वारा सर्वाधिक विस्तृत अधिनियम था। साथ ही साथ यह भारत के लिए तैयार संवैधानिक प्रस्ताव में सबसे जटिल दस्तावेज था। ठीक है, इस अधिनियम में भारत संघ की स्थापना, संघीय न्यायपालिका, केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन आदि की व्यवस्था की गई थी। अगला प्रश्न है, एक रंगीन टेलीविजन में तीन आधारभूत रंगों का मिश्रण से रंग बनते हैं, वे रंग कौन है? यहाँ पे प्राथमिक रंग कौन है ये पूछा गया है। तो ऑप्शन है नीला, लाल, नीला, नारंगी, लाल, हरा, नीला। तो क्या होता है? निहाल, ठीक, निहाल। तो यहाँ पे क्या नीला, हरा और लाल। तो नीला, हरा और लाल, ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया, सरल आवर्त गति में जो राशि नियत रहती है वो क्या कहलाती है? विस्थापन, आवर्तकाल, गतिज ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा। अब यहाँ समझिएगा, सरल आवर्त गति में जो है नियत क्या रहती है। यहाँ समझिए, यहाँ पे मान लेते हैं ये एक पार्टिकल है, ठीक है, यहाँ से मानते हैं, ठीक है, ये जो है इधर की तरफ एक गया, ठीक है, और एक इधर की तरफ। तो ध्यान देंगे, अगर यह पार्टिकल जो है इधर की तरफ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ डिस्टेंस को कवर करेगा, फिर यह पार्टिकल इधर की तरफ जाएगा तो यहाँ भी कुछ डिस्टेंस को कवर करेगा, लेकिन यहाँ दोनों दिशा में क्या है, उनकी दिशा अलग-अलग होगी। तो जब दोनों की दिशाएँ अलग होगी तो ये क्या होगा, विस्थापन तो सेम नहीं होगा। तो पहला क्या होगा, नियत जो है क्या रहेगा, विस्थापन। तो विस्थापन तो नियत नहीं होगी, क्योंकि आप देख रहे हैं एक पार्टिकल इधर जा रहा है और एक पार्टिकल इधर जा रहा है, तो यहाँ पे विस्थापन इसका नियत नहीं।
ठीक है, अगला क्या है? आवर्तकाल, यानी जाने में जो समय लग रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ से यहाँ तक गया, यहाँ नियत राशि, नियत जो है इसको मान लेते चार घंटा लगा, और इधर से इधर गया मान लेते यहाँ तीन घंटा लगा। कहने का मतलब जब इधर जाएगा तो चार घंटा, जब भी जाए इसको चार घंटा ही लगेगा, जब इधर जाएगा जब भी जाए तो इसको तीन घंटा ही लगेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये नियत रह रहा है, ठीक है, जिस दिशा में वो जा रहा है और उसी दिशा में पुनः जाता है तो उतने ही समय लग रहा है। तो इसका मतलब जो है आवर्तकाल क्या है यहाँ पे, यह नियत, ऑप्शन नंबर बी सही हो। तो आवर्तकाल का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई बटा ओमेगा होता है, जो कि ओमेगा क्या है, एक कोणीय आवृत्ति। अगला प्रश्न यहाँ पूछा गया है, दो अप्सा तथा सी अप्सा प्रथा किसने शुरुआत की थी? ऑप्शन है आपके पास अकबर, जहांगीर, अलाउद्दीन खिलजी और इल्तुतमिश। इसकी शुरुआत किया था जहांगीर ने किया था। ये दो अस्पा और सी अस्पा प्रथा जो है क्या था, इसके अंतर्गत जो है बिना जात पद बढ़ाए हुए ही मनसबदारों की अधिक सेना रखनी पड़ी, मनसबों को जो है मनसबदारों को अधिक सेना रखनी पड़ी। अग-, अगला है, पर्यावरण को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने कृष्ण कुंज नामक वृक्षारोपण अभियान की शुरुआत किया? कृष्ण कुंज नामक एक जो है परियोजना यानी एक इनिशिएटिव जो किया गया है वो किस राज्य द्वारा किया गया है? ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश या छत्तीसगढ़। इसका सही उत्तर हो जाएगा छत्तीसगढ़, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, तो आ, अगला प्रश्न यहाँ पे, भारत की लगभग कितनी प्रतिशत जनसंख्या आजीविका के लिए कृषि पर निर्भर है? ऑप्शन है तैतालीस, पचपन, चौबीस और पचहत्तर। तो ये जो है पचपन प्रतिशत जनसंख्या जो है वो क्या है, कृषि पर आधारित है। भारत में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के लगभग इक्यावन प्रतिशत भाग पर कृषि कार्य होते हैं, चार प्रतिशत भूभाग पर जो है चरगाह होते हैं, इक्कीस प्रतिशत भूभाग यानी कि इक्यावन प्रतिशत पर तो होते हैं, यानी कि भौगोलिक क्षेत्र का इक्यावन प्रतिशत भाग पर कृषि कार्य होते हैं। अब इसमें से चार प्रतिशत भूभाग जो है चरगाह के लिए है, इक्कीस प्रतिशत भूभाग पर वन है और चौबीस परसेंट भूमि जो है बंजर तथा बिना किसी उपयोग के है। तो इस प्रकार से आ, सेट नंबर एक खत्म होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लग रही हो, अगर आप चाहते हैं कि आगे भी ऐसे ही प्रैक्टिस सेट चलता रहे, तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक करें, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और प्रारंभिक अवस्था में हम लोग चाह रहे हैं कि सप्ताह में कम से कम दो प्रैक्टिस सेट आप लोगों को कम से कम दो प्रैक्टिस सेट उपलब्ध कराया जाए। ये संख्या आगे चल के और भी बढ़ाया जा सकता है। सारे इस पे काम चल रहे हैं। जैसे ही जब वैकेंसी आ जाएगी तो उसके बाद जो है प्रैक्टिस सेटों की संख्या बढ़ा दी जाएगी। और आपको पता होगा पिछले साल जो है टोटल जो है लगभग डेढ़ सौ सेट का जो है प्रैक्टिस सेट कराया गया था। पूरे जो है साल भर जो है प्रैक्टिस सेट होता ही रह गया था। तो इस बार भी जब तक एग्जाम नहीं होता तब तक ले प्रैक्टिस सेट चालू रहेगा। आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को हमसे जोड़िए। ठीक है, तब तक तब तक के लिए जो है मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।